Hi guys, welcome back to our channel Theory of Abrogation. In this video and in this series we will cover the Indian Partnership Act 1932. इस सीरीज में हम Indian Partnership Act 1932 को कवर करेंगे। सो लेट्स बिगिन। देखिए, सबसे पहले हम इसके वजूद की बात कर लेते हैं कि when did this Partnership Act come into existence, इसका वजूद कब हुआ, ये पैदा कब हुआ। तो इसके पीछे एक छोटी सी कहानी है। कहानी ये है कि पहले ये Indian Partnership Act Indian Contract Act में ही हुआ करता था। सेक्शन 239 से 266 तक सिर्फ पार्टनरशिप के लिए डिवोटेड थे, लेकिन जैसे जैसे टाइम बढ़ने लगा वैसे वैसे ऐसी प्रॉब्लम्स आने लगी जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सॉल्व नहीं कर पा रहा था। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में जो प्रोविजंस थे 239 से 266 तक वो सॉल्व नहीं कम पा रहे, कर पा रहे थे, वो कम पड़ रहे थे। वो सिर्फ 27-28 सेक्शन आप गिन लीजिए, सिर्फ उतने ही होंगे। तो इसलिए हमें एक उस चीज़ पे कॉम्प्रिहेंसिव लॉ की ज़रूरत थी, एक अच्छे लॉ की ज़रूरत थी, एक बड़े लॉ की ज़रूरत थी। और उसके साथ एक और रीज़न ये था कि कुछ डेफिनेशंस जो थी वो पुरानी हो गई थी। तो हम जब नया एक्ट लाए हैं तो हमने उसको बड़ा भी किया है और साथ में उसमें नई डेफिनेशन भी इंट्रोड्यूस की है, which we, which we will see in further lectures. ठीक है, तो सबसे पहला अपनी जो पॉइंट बना वो क्या है कि पार्टनरशिप एक्ट वजूद में कब आया, 1932 में, क्योंकि उसका नाम ही Indian Partnership Act 1932 है। इसके पहले ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में ही हुआ करता था, सेक्शन 239 से 266 चैप्टर 11। ठीक है, इसके रीज़न मैंने आपको बता दिए। सेकंड, ये बेस्ड किस पे है, तो देखिए ये इंग्लिश Partnership Act ninety, 1890 पे बेस्ड है। इंग्लिश Partnership Act 1890 पे। अगर आप इंग्लिश Partnership Act को एक तरफ रखोगे और Indian Partnership Act को एक तरफ रखोगे तो you will find most of the things would be common except for a few things, except for a minor, except for some minor differences, almost everything would be common. तो आप कह सकते हो एक तरीके से वो उसका जनक है। ठीक है, इंग्लिश Partnership Act 1890 जो है वो इसके जनक है जो अपना Indian Partnership Act 1932 है। And the reason can be कि भाई देखिए उस टाइम जो है कॉलोनियल टाइम चल रहा था, अंग्रेज़ों का समय था, तो अंग्रेज़ों ने अपना लॉ सीधा यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया कुछ माइनर डिफरेंसेस के साथ। जैसे इंडिया में अगर आप बात करेंगे कि पार्टनरशिप एक्ट कब फोर्स में आया, तो आप कहेंगे फर्स्ट अक्टूबर 1932 को फोर्स में आया, यानी इसका जो प्रोविजंस हैं वो भारत में लागू होने लगे। लेकिन एक्सेप्ट फॉर वन सेक्शन जो है सेक्शन 69, सेक्शन 69 जो है वो सीधा एक साल बाद आया, यानी फर्स्ट अक्टूबर 1932 को पूरा पार्टनरशिप एक्ट आया, लेकिन उसका एक प्रोविजन सेक्शन 69 उन्होंने बोला कि एक साल बाद लागू करेंगे फर्स्ट अक्टूबर 1932 को। The reason was India में पहली बार रजिस्ट्रेशन का कॉन्सेप्ट लाया गया था।
इसमें इसके पहले रजिस्ट्रेशन जैसी भारत में कोई चीज़ नहीं होती थी। तो जब इन्होंने रजिस्ट्रेशन का प्रोविज़न लाया तो इन्होंने भारतीय आवाम को, भारतीय लोगों को समय दिया कि वो लोग इस चीज़ को समझ सकें कि भाई अगर रजिस्ट्रेशन नहीं कराएँगे तो क्या होगा, क्या जेल जाने को मिलेगा, क्या पेनाल्टी इम्पोज की जाएगी या फिर कुछ बेनिफिट्स ही नहीं मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें थी शॉर्ट में जो इसका इंट्रोडक्शन था। लेट्स मूव ऑन, ठीक है, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। क्या है, हाँ, तो सेक्शन वन में अपनी बहुत सिंपल सिंपल बातें लिखी हैं Partnership Act की। ये लिखा है कि this shall be called the Indian Partnership Act 1932, it shall come into force on first October 1932 except for section 69 which shall come into force exactly one year later. ठीक है, तो और it shall extend to the whole of India, पहले एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर था जो अब लागू नहीं होता। अगर सेक्शन टू की बात करें तो this becomes a prominent section of this act, क्योंकि देखिए कोई भी एक्ट अगर आप शुरू कर रहे हैं तो उसमें बिल्कुल शुरुआत में ही डेफिनेशन दी होती है। डेफिनेशन देने का ये मतलब होता है कि भाई देखो हम ये चीज़ बोल रहे हैं, ये वर्ड बोल रहे हैं और इस वर्ड का मतलब यहाँ पर यही होगा, इसके अलावा कुछ नहीं होगा। भले डिक्शनरी कोई और मीनिंग बताती है, लेकिन जो हम वर्ड यूज़ करेंगे और अगर डिफाइंड है वो उस एक्ट में, तो उस वर्ड का मतलब वही समझा जाएगा जो सेक्शन टू में डिफाइंड है। सबसे पहले क्या डिफाइंड है सेक्शन टू ए, वो बोलता है an act of the firm means any act or omission by all the partners or by any partner or agent of the firm which gives right to a right enforceable by or against the firm. अच्छा यार क्या मतलब हो गया, थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो गया। देखिए इसको एक एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। आप कोई भी काम करोगे ना तो वो आपको या तो आपको राइट देगा या सामने वाले को राइट देगा आपके खिलाफ। अब भी नहीं समझे, चलो एग्जाम्पल पे। जैसे मान लो तुमने कहीं पे चोरी की, ठीक है, तो या फिर तुम्हारे यहाँ किसी ने चोरी की। अगर तुम्हारे यहाँ किसी ने चोरी की है तो तुम्हें राइट है कि तुम सामने वाले पे मुकदमा फाइल कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर तुमने चोरी कर ली है तो सामने वाले को राइट है कि वो तुम्हारे अगेंस्ट प्रोसीड कर सकता है। तो कोई भी ऐसा राइट एनफोर्सिएबल बाय और अगेंस्ट द फर्म, जैसे तुम चोरी करते हो तो तुम्हारे अगेंस्ट जाता है और तुम्हारे यहाँ चोरी होती है तो तुम अपने राइट को खुद एक्सरसाइज कर सकते हो इन्फोर्सिएबल बाय। तो कोई भी ऐसी चीज़ जो या तो राइट दे दे या आपके खिलाफ राइट दे दे तो उसे कहेंगे एक्ट ऑफ द फर्म. अच्छा, अब फर्म तो भाई फर्म क्या है, फर्म तो कुछ लोगों का ग्रुप है ना, तो एक्ट ऑफ द फर्म क्या होता है? एक्ट ऑफ द फर्म मतलब या तो कोई पार्टनर कर दे कोई गलत काम मान लीजिए या फिर कोई सही काम भी, ठीक है, कोई पार्टनर कर दे, उनका एजेंट कर दे, एक पार्टनर करे, दो पार्टनर करे, सारे मिल कर करें, कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसीलिए इसने बोला an act of the firm means any act or omission by all the partners और बाय एनी पार्टनर और एजेंट ऑफ द फर्म। अगर कोई एजेंट भी करेगा तो भी हम उसे एक्ट ऑफ द फर्म ही बोलेंगे। बी क्या कहता है? Business includes every trade, occupation and profession. Business में हर कोई ट्रेड, हर कोई ऑक्यूपेशन और हर कोई प्रोफेशन आएगा। इनका कहने का ये मतलब है कि देखो भाई, बिजनेस में तो आप जैसे धंधा करते हो तो आप सिर्फ धंधे को मत समझना, कोई ऑक्यूपेशन और प्रोफेशन भी इंडियन Partnership Act के तहत कवर हो सकता है। थर्ड क्या है? थर्ड तो कुछ मतलब नहीं है। Prescribed means prescribed by rules under this act, कि प्रेस्क्राइब्ड का मतलब ये होगा कि जो इस रूल में लिखा है उसी रूल को माना जाएगा। ये तो अंडरस्टूड है ना यार कि जो यहाँ पे लिखा है उसी को आप प्रेस्क्राइब कहोगे। Fourth is important, D, third party used in relation to a firm और to a partner therein means any partner, person who is not a partner in the firm. तो थर्ड पार्टी अगर इस एक्ट में इस्तेमाल किया गया है तो क्या मतलब होगा उसका कि कोई भी बंदा जो यहाँ पे पार्टनर नहीं है वो थर्ड पार्टी कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप पांच दोस्तों ने मिलकर एक रेस्टोरेंट खोला है पार्टनरशिप में, सो आप पांचों के अलावा कोई भी बंदा होगा, कोई भी कस्टमर होगा, कोई भी कुछ होगा, that person will be referred to as third party. और लास्ट क्या कहता है? Expressions used but not defined in this act, defined and defined in Indian Contract Act shall have the meanings assigned to them in the in that act. इसका मतलब हो रहा है कि भाई देखो, इन्होंने चार चीज़ें डिफाइन की, act of the firm, business, prescribed और थर्ड पार्टी। इसके अलावा जो चीज़ें यहाँ पे डिफाइंड नहीं है, जैसे यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट डिफाइंड नहीं है, एग्रीमेंट डिफाइंड नहीं है, तो अगर आपको इन सब का मतलब देखना है तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में जाएंगे आप, और इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में जो लिखा होगा वहीं पे वही मतलब यहाँ पे भी अप्लाई होगा। ठीक है, तो इसका बेसिकली कहने का मतलब है कि देखो भैया मेरे पापा हैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। चलो अब बढ़ते हैं आगे, सेक्शन टू हमारा डेफिनेशन क्लॉज हो गया फटाफट से क्विक लीगल बाइट्स में। और सेक्शन थ्री क्या कहता है? Applications of the provision of act nine of 1872। Act three, section three जो है वो यही डिक्लेयर करता है कि भैया देखो मेरे पापा जो हैं वो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हैं, लेकिन उसके साथ एक छोटी सी बात और कहता है, कहता है देखो अगर हमारे और हमारे पापा में लड़ाई होगी तो मैं जीतूंगा, पापा नहीं जीतेंगे। ऑर्डिनरी केस में कौन जीतता है? पापा। लेकिन भैया ये बोल रहा है कि अगर मेरे और पापा के बीच में लड़ाई होगी, यानी पार्टनरशिप और कॉन्ट्रैक्ट के बीच में लड़ाई होगी, तो पार्टनरशिप जीतेगा अगर पार्टनरशिप की बात हो रही होगी। फॉर ए सिंपल रीजन, देखिए कॉन्ट्रैक्ट जो है वो जनरल नेचर की चीज़ है, ठीक है, जनरल नेचर के बिजनेस की बात करता है। पार्टनरशिप जो है वो स्पेसिफिक चीज़ की बात करता है, और जनरल और स्पेसिफिक में हमेशा स्पेसिफिक प्रिवेल होता है। For that reason I am saying this. तो सेक्शन 3 पढ़ते हैं। The unrepealed provisions of the Indian Contract Act 1872, ठीक है, यानी जो रिपील नहीं हुए हैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में, जो सेक्शंस रिपील नहीं हुए हैं, save in so far as they are inconsistent with the express provisions of this act shall continue to apply to firms. तो हमें पहली लाइन पढ़नी है और लास्ट लाइन पढ़नी है। The unrepealed provisions of the Indian Contract Act shall apply, shall continue to apply to firms, यानी जो रिपील नहीं किया गया है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में, Indian Contract Act Indian Partnership Act पे लागू होगा, लेकिन अगर वो उसके कॉन्ट्रावेंशन में नहीं है, अगर वो उससे इनकंसिस्टेंट नहीं है। अगर इनकंसिस्टेंट है तो पार्टनरशिप एक्ट जो है वो बड़ा होगा, वो लागू होगा। So I gave you a brief idea of what section 1, 2 and 3 are. Now let's check the road map कि हम आगे किस तरीके से बढ़ेंगे। देखिए, सबसे पहला है प्रिलिमिनरी चैप्टर जो हमने अभी किया, सेक्शन 1 से लेके 3 तक। फिर जो आता है, फिर चैप्टर 2 है नेचर ऑफ पार्टनरशिप, सेक्शन 4 से 8 तक होता है। इसमें आपको डेफिनेशंस मिलती हैं पार्टनरशिप के बारे में, आपको और जानने का मौका मिलता है कि what exactly is partnership. Third is relation of partners to one another, जो सेक्शन 9 से 17 तक डील होता है। जैसे मान लो आप 5 पर्सन हो, 5 दोस्त हो, आपस में आपने पार्टनरशिप की, तो आपके एक दूसरे के ऊपर क्या राइट्स हैं और एक दूसरे से क्या लायबिलिटीज हैं, that we see in section 9 to section 17 chapter 3। Chapter 4 में क्या लिखा है, relation of partners to third party, यानी अगर आप लोग हो तो आपका अपने कस्टमर से क्या राइट्स होंगे, कस्टमर पर क्या राइट्स होंगे और उनके आप पे क्या राइट्स होंगे, आप लोगों के क्या लायबिलिटीज होंगी एक दूसरे से। तो जो लॉ लिखा है वो इस चैप्टर 4 में सेक्शन 18 से 30 तक लिखा है। What is fifth, incoming and outgoing partner. कोई बंदा नया आ रहा है, पुराना वाला छोड़ के जा रहा है, तो क्या नियम कानून लगेंगे पार्टनरशिप के, वो चैप्टर 5 में लिखा है 31 से 38 तक। Now dissolution of a firm, फिर क्या है डिसोल्यूशन, मतलब फर्म किस तरीके से ख़त्म होगी। मान लो आप खुद ख़त्म करना चाह रहे हो, आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा, लॉस हो रहा है, तो आप कह रहे हो यार चलो फर्म बंद करके चले जाते हैं, या फिर आपने कोई गलत काम कर दिया तो कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया कि चलो इस फर्म को बंद करो। तो क्या-क्या तरीके हैं फर्म को बंद करने के, वो अपन पढ़ते हैं डिसोल्यूशन ऑफ फर्म सेक्शन 39 से 55 तक।
Next is registration of a firm, जो आप याद करिए कि सेक्शन 69 जो है वो सीधा एक साल बाद क्यों आया था, क्योंकि registration was a new concept which was being introduced in India. Registration एक नया कॉन्सेप्ट लाया जा रहा था भारत में, इसलिए ताकि लोगों को समय मिले कि वो लोग समझ सकें भाई रजिस्ट्रेशन के क्या नुकसान होंगे, क्या फ़ायदे होंगे, एक साल उनको दिया गया था। तो registration of a firm section 56 से 71 तक डील होता है। इसमें आपको बताते हैं कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन करने की अथॉरिटी कौन होगी, ऑफिस कौन सा होगा, उनको पावर्स क्या होंगी, और अगर आप नहीं कराते हो तो क्या चीज़ें हो सकती हैं। और लास्ट में सप्लीमेंटल है जो बस जेनरिक नेचर की बातें करता है, which is not that important. So meet you in next lecture. Thank you so much.